नीन्द हम सभी के लिए काफी जरूरी होती है जिस तरह खाना हमारे सेहत के लिए जरूरी है उसी प्रकार नीन्द भी हमारी सेहत के लिए काफी जरूरी होती है नीन्द पूरी ना होने पर व्यक्ति की सेहत पर इसका बुरा असर देखने को मिलता है ऐसे में बहुत से लोग ऐसे हैं जिने नीद ना आने की समस्वा का सामना करना पड़ता है। बहुत से लोगों को रात में घंटों तक नीद नहीं आती है। या पूरी रात सिर्फ करवटे बदलते हुए बितानी पड़ती है। ऐसे में अगर आपको भी सोते समय इन सभी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है तो अब आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। आज हम आपको एक ऐसे ही टक्निक बताने जा रहे हैं जिससे आपको चिट्कियों में नीद आ जाएगी। आईए जानते हैं इस टक्निक के बारे में। बताने जा रहे हैं जिसे अपनाने से आपको बिना किसी दवाई की ही आसानी से नीद आ जाएगी। हम बात कर रहे हैं ब्रीधिंग टेक्निक की। नीद ना आने की समस्था से परेशान लोगों के लिए 4-7-8 तक्निक काफी काम आ सकती है। ये टक्निक आपके दिमाग को रिलेक्स करने में मदद करती हैं जिससे आपको आसानी से नीद आ सकती है। साथ ही अगर आपके नीद रात के बीच में खुल जाती है और दुबारा नीद आने में आपको काफी कठीना होती है तो इसके लिए भी ब्रीधिंग टेक्निक आपकी काफी मदद कर सकती है। 4-7-8 ब्रीधिंग टेक्निक का मतलब है कि आप 4 सेकंड के लिए सास ले और फिर 7 सेकंड के लिए सास को रोक कर रखे फिर 8 सेकंड में सास को छोडे इस टेक्निक से आपका दिमाग शान्त रहता है तनाब कम होता है। ये टक्निक मार्श बेशियों के दर्से राहत दिलाने के साथ ही नीद लाने में भी काफी मदद करती है। पारीजों के लिए भी ये ब्रीधिंग टकनिक काफी फाइदमन्द है। इससे स्ट्रेस और इंजाइटी की समयसा भी ठीक हो सकती है।